सुप्रभात। मेरा नाम Aarna है और आज मैं आप सभी को जीवन में आने वाले संकटों पर एक निबंध सुनाऊँगी। जीवन में आने वाली कठिन परिस्थितियाँ हमारी परीक्षा होती हैं। हमें कभी भी अपना धैर्य नहीं खोना चाहिए और साहस के साथ जीवन में आगे बढ़ते रहना चाहिए। राम, कृष्णा, महावीर, बुद्ध, स्वामी दयानंद, ईसा, मोहम्मद, महात्मा गांधी जैसे कई महापुरुषों का जीवन संकटों से भरा था, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और अपने जीवन में आगे बढ़ते रहे और अपना लक्ष्य प्राप्त किया। हमें जीवन में आने वाले किसी भी संकट से नहीं डरना चाहिए। हमें अपना साहस नहीं खोना चाहिए। रामायण में राम, लक्ष्मण और सीता के साथ चौदह वर्ष जंगल में रहे थे। सीता का हरण होने पर राम और लक्ष्मण ने दस माह उनकी खोज की और फिर रावण को मारकर सीता को उसके चंगुल से मुक्त किया था। महाभारत में पांडवों ने अपनी माता कुंती के साथ कई वर्ष जंगल में तपस्वियों के रूप में बिताए थे। इन कठिन परिस्थितियों में भी इन सबने अपना धैर्य नहीं खोया। हम सभी को कठिनाइयों को खिलवाड़ समझकर उनका हँसते हँसते सामना करना चाहिए। धन्यवाद।